बात करते हैं Dilzem इंजेक्शन के बारे में। What is Dilzem? Dilzem it is use to treat faster heart rate, chest pain due to coronary artery spasm. It also use for hypertension. Dilzem most commonly use होने वाली ड्रग्स है ऑपरेशन थिएटर के अंदर। जस्ट मैं गैस्ट्रो में काम करता हूँ तो मुझे इसका ज़्यादा उपयोग करना पड़ता है। इन केस पेशेंट्स की हार्ट रेट ज़्यादा हो रही होती है, पेशेंट्स का बीपी बहुत बढ़ रहा होता है, उस टाइम हम उसमें सडेशन में प्रोसीजर कर रहे होते हैं, उस वक्त उन पेशेंट्स की कंडीशन थोड़ा ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, क्योंकि ओटी के अंदर जो पेशेंट आते हैं वो प्रॉपरली वर्कअप होके आते हैं। गैस्ट्रो के अंदर थोड़ा वर्कअप कम रहता है, बट लेकिन वो पेशेंट थोड़े डिफ़िकल्ट ज़्यादा होते हैं। किसी को सीएलडी हो रहा है, किसी को सीकेडी भी होता है, बहुत सारे पेशेंट अपने एलएफटी बढ़े हुए होते हैं, केएफटी बढ़े हुए होते हैं उनके। तो इस तरह से ये मुझे वहाँ पे बहुत हेल्प करता है। Dilzem को हमेशा फास्टर हार्ट रेट और हाइपरटेंशन और कोरोनरी स्पाज्म को, आपको पेशेंट को चेस्ट पेन है, उसको पहले से स्टंट डल चुकी है, कार्डियक पेशेंट रहा है आपका, तो या पोस्ट पीटीसीए पेशेंट पहले हो चुका है, तो उन चीज़ों में आपको Dilzem बहुत बेहतर इफेक्ट देता है। तो it is use to treat faster heart rate, chest pain and coronary artery spasm. It is also use for hypertension. It can be given by intravenous bolus and continuous IV infusion. आप इसको इंट्रावीनस भी दे सकते हैं और आप इसको बोलस भी यूज कर सकते हैं, आप इसका इन्फ्यूजन भी चला सकते हैं। Side effect body pain, cough, running nose, diarrhoea, headache, nausea, shivering, slow heart rate, sweating, ये कुछ इसके कॉमन side effects हैं। इसकी जो डोज होती है, first dose zero point two five M G per K G body weight के हिसाब से हम देते हैं। Twenty M G is a reasonable dose for a patient. Second dose zero point three five M G per K G body weight. अगर हम इस फर्स्ट स्टार्टिंग में वो डोज देनी है पेशेंट्स को तो zero point two five M G per K G body weight के हिसाब से पेशेंट को हम डोज दे सकते हैं। Twenty M G is a reasonable N F dose होती है किसी भी पेशेंट के लिए, बट ऐसा नहीं है कि हम ट्वेंटी एम जी यूज करेंगे, एक्स्ट्रा यूज़ नहीं कर सकते, कर सकते हैं, बट लेकिन रीजनेबल जो डोज होती है वो ट्वेंटी एम जी होती है। तो Dilzem बढ़े हुए हार्ट रेट में और बढ़े हुए बीपी में आपके पास एक बहुत बेटर ऑप्शन होता है। इसके अलावा Dilzem five M G per M L के हिसाब से आपको मिलता है वाइल के अंदर, और फाइव एम एल की ही इसकी वाइल होती है Dilzem की, जिसके अंदर total twenty five M G आपकी मेडिसिन होती है। आप इसको अंडर रेफ्रिजरेशन में रखते हैं between two degree centigrade temperature में से लेके आठ डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में, बट लेकिन आप इसको फ्रीज नहीं कर सकते, मतलब बर्फ़ नहीं जमने दे सकते इसके अंदर। Stored at room temperature up to one month. अगर आपने इसको फ्रीज से निकाल के रख लिया है और आपने इसको ओपन कर लिया है तो आप इसको वन मंथ के लिए यूज़ कर सकते हो। दो destroy after one month if stored at room temperature. आपने इसको फ्रीज से निकाल के ओपन किया है, उसके बाद आपने फ्रीज में नहीं रखा है तो आप इसको एक महीने के बाद में यूज़ नहीं करेंगे।
रूम टेम्परेचर पे। Do not use the injection if the contents are not clear और सो पार्टिकुलर मैटर। अगर आपको इंजेक्शन के अंदर कुछ ग्रोथ दिखाई देती है या कुछ पार्टिकल्स इधर से उधर आते जाते दिखाई देते हैं, आप उसको जैसे ही सेक करते हो या आपको लगता है कि पार्टिकल क्लियर नहीं है, आपके माइंड में कन्फ्यूजन हो गया कि अब ये पार्टिकल मेरे को क्लियर नहीं दिख रहा है, तो आपको उस इंजेक्शन को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना। Date of removal from refrigeration, date of removal जब आप फ्रिज से निकालते हो उसके ऊपर हमेशा डेट डालनी चाहिए। Date of discard one month after removing from refrigeration. जैसे ही आपने इसको फ्रिज से निकाला है आपको इसको वन मंथ के अंदर डिस्कार्ड करना ही करना है और वन मंथ के बाद आपको इसको यूज़ नहीं करना है।